टीम बनाने के पीछे कारण ये था कि जो स्थानिय लेवल पर जो अनुसंधान हुआ था उसमें इरेगुलर्टिस हुई थी और कुछ कमिया पाई गई थी जिसके आधार पर SIT का गठन करना पड़ा और वहां के पताधिकारियों पर भी कुछ कारवाई करनी पड़ी थी लेकिन अभी जो फोकस है वो इस कारण के बारे में है जिसमें हम लोगों ने NCB ने 20 में से 14 लोगों पर चार्शीट दाखिल किया है और 6 लोगों पर चार्शीट दाखिल नहीं किया गया चार्शिट दाखिल करने के पीछे कारण ये है कि 14 लोगों पर ठोज सबूत मिले अर्था ठोज सबूत का मतलब है फिजिकल एविडेंस और सर्कम्स्टेंशल एविडेंस और साथ ही उन लोगों पर जिन पर चार्शिट दाखिल नहीं की जा सकी उसमें जो प्रारमिक इन्वेस्टिगेशन था उसमें कुछ कमिया थी और इसके आधार पर ये का जा सकता है कि अंतता सफिशेंड एविडेंस नहीं मिला इसका इसके पीछे एक ही सिध्धान्त को माना गया और वह सिध्धान्त मानिय सरवोच नियाले ने भी कई बार दोराया है वह प्रिंसिपल है बियॉंड रीजनेबल डाउट अगर रीजनेबल डाउट कहीं है तो उसके बियॉंड होना चाहिए तभी सुबूत को कारगर माना जाएगा और ऐसा अकसर माना जाता है कभी-कभी गलती से माना जाता है कि अंदाज पर भी आप करवाई कर सकते हैं लेकिन मानिय नियाले ने कई बार कहा है कि अंदाज पर करवाई नहीं होनी चाहिए strict act ज़रूर है लेकिन principle beyond reasonable doubt का ही मानने होगा और उसी के आधार पर 14 लोगों पर beyond reasonable doubt हम लोगों ने evidence पाया 6 लोगों पर evidence नहीं पाया इसलिए 14 लोगों पर चार्शीट आज कर दिया गया है और 6 पर चार्शीट नहीं किया जा सका अंतता मैं ये भी बताना चाहूँगा कि SIT ने बहुत professional way में इस पर काम किया इसके लिए SIT की पूरी टीम संजय सिंग साब के अंडर में बदाई का पात्र है और उन्होंने एक ही कसोटी माना कि जहाँ evidence मिला उस पर कारवाई हो जहाँ evidence नहीं मिला उस पर चार्शीट नहीं और अंतता जो कोट माननी और नियालाय से हम लोगों ने समय मांगा था वो पूरी detail जाने के लिए मांगा था हमारे पास digital evidence भी था जिसमें बहुत सारी digital evidence का हवाला दिया गया था initial investigation में उस सब की जाँच की गई सब तरह से हम लोगों ने तैकिकात की और अंतता इस पर उपनित हुए कि 14 लोग इसमें चार्शीट के पात रहे हैं छे नहीं नहीं जाँच का दाइरह अभी खुला हुआ है और जाँच अभी पूरी तरह से complete नहीं हुए है लेकिन इतना कहा जा सकता है कि बहुत जल्दी ही हम लोग जाँच उस जाँच को भी complete करेंगी और इस SIT ने भी अपने टिपणी में कुछ पॉइंट नहीं हैं जो कि कहीं कहीं गंभीर भी हैं प्रोसीडियरल भी हैं तो उस पर भी कारवाई होगी तो समयकित कारवाई होगी और समय पर होगी Sir, Ajan Khan was a prominent name who was also arrested. Are you ready for any kind of scrutiny for the court also because there will be several doubts which will be raised on social media and you know, through due course of time. Is the NCB totally prepared to answer questions of the court when the arrest of Ajan Khan will be questioned? वे प्याद रहा जोप टो डिजय को बिटीन नCB that is why we as an organization took it upon us as our responsibility to take over the case which was becoming controversial and it was the NCB's reputation at stake so we took over the case we did a professional investigation and we have come to the conclusion we are open to all स्कूर्टिनी और अब्यूसली जो प्रक्रिया जो एसाइटी के इतर एक स्पेशल एंक्वारी टीम देखिया था जो की विजलेंस के इशूस पर इंक्वारी की थी वो दूसरे डीजी के बार्ग दर्शन में हुआ था उसमें जो भी कंसरेंट स्टेकोल्डर से उनके साथ उनसे पुष्टाच की गई अब किस के साथ पुष्टाच की गई वो मैं नहीं बता सकता लेकिन जो भी कंसरेंट थे उनके साथ पुष्टाच की गई क्योंकि चार्ज जो भी चार्ज आया था विजलेंस का जो भी मामला आया था वो जिससे भी जुड़ा हुआ है सब से लोगों को आपने चार्शीट किया तो जिन लोगों को आपने आरोपी बनाया सूला लोगों को क्या उनके आप ऐसे सबूत मिलें कि वह इंटरेशनल ड्रस कॉंस्पिरेसी का हिस्सा थे यह पूरा जो क्रूज वाला मेंटर था उसमें जिस सेक्षन में चार्शेट दाखिल हुई है उससे यह सपाश्ट है कि इंटरनाशनल कॉंस्पिरेसी नहीं थी बलकि अलग-अलग अलग-अलग पार्ट में लोग बटे हुए थे हाँ जरूर यह था कि क्रूज में सब लोग थे या क्रूज में चड़ने वाले थे लेकिन वो आपस में एक साथ एक ही ग्रूप का हिस्सा थे ऐसा रही पाया गया वो अलग-अलग ग्रूप के ग्रूप में आये थे कभी कोई चार में था कोई तीन में कोई दो में लेकिन बटे हुए थे इसलिए यह एक जॉइंट कॉंस्पिरेसी नहीं थी बीसों की या चौदा की और इसके इतर यह भी स्पष्ट हो गया कि इसमें कोई इंटरनाशनल कॉंस्पिरेसी की बात कोंक्लूजिव रूप से पूरूब नहीं हो रही है के वल्ट्वाट्साइप चैट को अधार करके हम लोग क्लूजिव एविदेंस नहीं जुटा सके कुरूए पु मिरो फ्लिग्टा कंचूए थू करिसे लिएा ठाजम से बारिक से बार मवि घूस निए कि भी जानेफ फूस फ्लिट जा हुड जूनि हो से प खाल्माइ लिएकू लोगू लोगोरी जस्तार बिस्टीं आप हाईए्टर चीरा इसक्ट कर बाई। अप्र संजय संजय सिंग बेवाज एड माट बेखा Co चाशिय्ट ही लुबगाएश कि ऑन तो फ्रफ इन निवे को बगोगाइब त convicted six cannot be because of evidence and finally there is a vigilant, the vigilant aspect is a separate case, separate matter it is still being finalized and I can assure you all those who were connected to that vigilant's case रिमोटली और अधर्वाइस वेर अविदेंस पर दाखिल करना अपने आप में सवापती को इंगित पुरी तरह से नहीं करता अगर कोई फ्रेश एविदेंस बिलता है तो उसके लिए हम लोग ओपन है अर्याण खान को जिस बेसिस पर clean चिट दे दिया गया हमने देखा था कि उस समय लगातार यह कहा जारा था कि पल की बात हो रही है और इसी वाटसाब चैट के आधार पर आप लोगों ने रिया चकुरुति को कि भी गिरबतार किया था तो क्या उस वाटसाब चैट का कुछ अधार नहीं बनता वाटसाइब चैट या कोई भी चैट चाहे वह वाटसाइब पर हो चो या किसी भी माध्यम से हो उसका करोबुरेशन फिजिकल होना चाहिए कई बार मानने न्यालायों ने यह सपष्ट किया है कि वाटसाइब चैट अपने आप में कोई बाइने नहीं और यह प्रिपॉंडरेंस और प्रोबाबिलिटी का जो प्रिंसिपल है वो एंडी पीएस आट पर लागू नहीं होता है ब्यॉंड रिजनेबल डाउट होना चाहिए और ब्यॉंड डाउट हैसा एविदेंस हम लोग पर नहीं मिला ठीके साथ अटसाथ में जो हो प्रिंसि